Hey friends, welcome back to our channel आज की रेसिपी हेल्दी भी है और टेस्टी भी है It's a perfect healthy breakfast recipe Corn Flakes French Toast वो भी एगलिस इसे बनाना एकदम असान और सिंपल है सबसे पहले हम एक बैटर बनाएंगे एक मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे टू मीडियम साइज बनानाज राफली चॉप्ट हाफ टी स्पून दालचीनी पाउडर 1.5 कप या 200 ml मिल्क वन टेबल स्पून ओफ हनी अब इनको ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे चलिए बैटर हमारा रेडी है इसको अलग रख देते है अब लेंगे ब्रेड के स्लाइसेज ब्राउन ब्रेड हो तो बहुत ही अच्छी बात है दोनों स्लाइसेज पे थोड़ा सा ओरेंज मामलेड लगाएं या तो कोई भी जैम जो आपको पसंद है वो लगा सकते हैं और इसका सैंविच बना लें मैंने यहाँ कॉन फ्लेक्स लिये हैं और इसको हाथों की हेल्प से क्रश कर लिया है अब जो बैटर बनाया था उसमें सांविच को डिप कर लेंगे और दोनों साइज से अच्छे से कोट कर लेंगे हमें अच्छे से इसको सोक करना है अब इसको कॉन फ्लेक्स से कोट करेंगे दोनों साइज से इसे भी अच्छे से कोट कर लेंगे ये रेडी है अब चलिए इसको सेक लेते हैं तवे को ओल या बटर से ग्रीस कर ले कोट किये हुए सांडविच को रख दे और इसको दोनों साइट से क्रिस्प होने तक पकाएंगे एक साइट से पकने में इसको दो से तीन मिनिट लगेंगे फ्लेम हमें लोही रखनी है ध्यान रखे हमें इसको कृस्प करना है ऊर इसको जलाना नहीं है दो मिनिट पोग चुके हैं और यह साइट से क्रिस्प हो गया है अब इसको पलटके दूछरी साइट से क्रिस्प होने के लिए छोड देंगे यह दोनों साइट से एक दम क्रिस्प हो गया है इसको तब इसे उतार ले और पोर पार्ट में कट कर ले तो यह लीजे हेल्दी फ्रेंच टोस्ट रेडी है एक दम गार्निशिंग के लिए डालेंगे उपर से थोड़ा सा बैटर जो हमने बनाया था और ओरेंज मामले दिया कोई भी जैम जो आपको पसंदो यह लीजे हेल्दी और टेस्टी कॉनफ्लेक्स फ्रेंच टोस्ट रेडी है इसे जरूर शॉय करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको यह हेल्दी ब्रेक्फास्ट रेसिपी कैसी लगी और हाँ जाते जाते प्रीज चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा जल्दी ही मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तिल देन बाइब और टेपकेर